आसिम रियास और रश्मी दिशाई इन दोनों के ही साथ सिधार्त शुकला की लड़ाई हुई है धेर सारी अब सब जानते हैं कैसे शुकला जी? घर के अंदर आसीम से लड़े हैं, घर के अंदर रश्मी से लड़े हैं, और इन सब के बीच में अब आसीम और रश्मी इन दोनों के ही साथ शुकला की मुलाकाथ एक बार भी नहीं हुई है नहीं सिधार्थ शुकला अब तक मिले हैं आसिम रियास से और नहीं सिधार्थ शुकला अब तक मिले हैं रश्मी रिसाई से इन सब के बीच सिधार्थ शुकला से एक इंटर्व्यू में सवाल किया गया घर के बाहर आने के बाद आपको ज्यादा दुख किस बात का होता है रश्मी से लडाई का या आसीम से लडाई का इस सवाल का जवाब सिधार्त शुकला ने बड़ी ही समझधारी के साथ दिया उन्होंने कहा रश्मी से लडाई पर कोई पच्छतावा नहीं है लेकिन आसीम को मैंने अपने चोटे भाई की तरह माना आसीम को मैंने अपने चोटे भाई की तरह प्यार किया और आसीम रियास से लडाई का मुझे काफी ज्यादा दुख होता है जी हाँ सिधार्थ शुकला कहते हैं कि चोटे भाई माना था उन्होंने आसीम को बिग बॉस के घर में और आसीम से जो उनकी लडाईयां बिग बॉस के घर में हुई हैं उनका वाकई उन्हें दुख होता है हाना कि रश्मी के बारे में कुछ भी ज्यादा कहने से सिधार्थ शुकला इस इंटर्व्यू में बचते हुए नजर आए नेक्स्ट नाइन निउस से मेगा की रिपोर्ट